नमस्कार दोस्तों, Exam Sarathi यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे RSMSSB stenographer भर्ती 2024 की Expected Cut Off के बारे में। जैसा कि आप सभी को मालूम ही है, कल स्टेनोग्राफर का एग्जाम हुआ, पेपर वन और पेपर टू। तो कल जो डेटा निकल करके आया, बहुत ही कम उपस्थिति रही, लगभग 28% के आसपास उपस्थिति रही है। टोटल जो कैंडिडेट जिन्होंने अप्लाई किया था, यानी कि एक लाख छियासठ हज़ार लोगों ने अप्लाई किया था, एक लाख छियासठ हज़ार लोगों ने अप्लाई किया था, उनमें से मात्र फोर्टी सेवन थाउजेंड, सैंतालीस हज़ार कैंडिडेट्स ही एग्जाम में अपीयर हुए, मात्र अट्ठाईस परसेंट के आसपास। तो बहुत ही कम उपस्थिति रही। रीज़न ये है कि स्टेनोग्राफी जो है बहुत ही कम लोग जानते हैं और उसके अलावा वैकेंसीज़ की संख्या भी आप देख सकते हैं काफ़ी कम है। और तीसरा बड़ा रीज़न रहा कि जो सेंटर्स दिए गए वो काफ़ी दूर दूर दिए गए, जिसकी वजह से कैंडिडेट्स ने इस एग्ज़ाम को स्किप करना ही बेहतर समझा। और जो विश्वसनीयता पिछले कुछ दिनों में राजस्थान के भर्ती बोर्डों की आरपीएससी कर्मचारी चयन बोर्ड की बनी है, उसके बाद लगातार युवा बेरोजगारों का थोड़ा भर्ती प्रक्रियाओं से विश्वास कम हुआ है। तो उसी का नतीजा है कि चार सौ इक्यावन पद देखे जाएं गैर अनुसूचित क्षेत्र कुल चार सौ चौहत्तर है, गैर अनुसूचित के चार सौ इक्यावन पद है। तो इन पदों के लिए सैंतालीस हज़ार कैंडिडेट्स ने लिखित परीक्षा दी है। अब दोस्तों दो हज़ार अठारह की जो भर्ती थी उसमें जो टोटल पद थे जो वो ग्यारह सौ पचपन थे। अगर हम गैर अनुसूचित नॉन टीएसपी की बात करें तो अनुसूचित के छप्पन पद थे, टोटल बारह सौ ग्यारह पद थे। यानी कि हम नॉन टीएसपी की बात करें तो ग्यारह सौ पचपन, साढ़े ग्यारह सौ और इस बार है साढ़े चार सौ, यानी लगभग आधे से भी कम पद हैं। आप मान के चल सकते हैं, लगभग आप एक तिहाई पद मान सकते हैं, उससे थोड़े से ज़्यादा है। तो आधे पद पिछली भर्ती की तुलना में है। दो हज़ार अठारह की जो भर्ती हुई थी उसमें ध्यान रखें दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग थी, जो रिटन एग्जाम था उसमें नेगेटिव मार्किंग थी। इस बार प्लस पॉइंट ये है कैंडिडेट्स का कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, लेकिन नेगेटिव मार्किंग नहीं होने की वजह से cut off भी हाई जाएगी प्रीवियस की तुलना में, उसके पीछे रीज़न है। लेकिन पिछली बार बारह गुना कैंडिडेट्स को लिया गया था द्वितीय फेज के लिए, दूसरे जो आशुलिपि परीक्षण जो आपका होगा उसके लिए बारह गुना कैंडिडेट्स को पिछली बार लिया था, इस बार पंद्रह गुना को लिया जाएगा, ऐसा नोटिफिकेशन में साफ साफ दिया हुआ है। तो इन सभी फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए सबसे पहला फैक्टर तो ये है कि इस बार जो पद है वो लगभग आधा है, साढ़े चार सौ पद है नॉन टीएसपी के, पिछली बार साढ़े ग्यारह सौ थे, तो पदों की संख्या कम है, इस वजह से cut off बढ़नी चाहिए प्रीवियस की तुलना में। दूसरा रीज़न, इस बार पंद्रह गुना लिए जा रहे हैं तो इसका कुछ फ़ायदा मिलेगा, यानी cut off कुछ कम होनी चाहिए। लेकिन सबसे बड़ा फैक्टर है कि इस बार मात्र अट्ठाईस परसेंट कैंडिडेट्स ही अपीयर हुए हैं, यानी कि बहुत कम कंपटीशन है कैंडिडेट्स की संख्या के आधार पर। बोर्ड को ज़्यादा से ज़्यादा कैंडिडेट्स लेने हैं जिनको स्टेनो आती है, तो पंद्रह गुना कैंडिडेट्स को लिया जाएगा। पेपर का जो लेवल था, चूँकि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं है, ये मॉडरेट लेवल का पेपर था, कैंडिडेट्स ने रिस्क लेके क्वेश्चंस किए। रिस्क इसलिए नहीं था क्योंकि नेगेटिव मार्किंग नहीं थी, तो इस चीज़ का भी काफ़ी प्रभाव पड़ेगा। cut off जो है वो क्या रह सकती है, ये प्रीवियस ईयर की cut off आपके सामने है, जो ये आपका रिटन एग्जाम की cut off रही थी, और ये जो cut off है ये आपकी फाइनल cut off यानी आपका आशुलिपि टेस्ट, स्किल टेस्ट के बाद की cut off है। तो जो जनरल cut off रही थी दो सौ में से वन फिफ्टी थ्री रही थी, और इसके बाद ई डब्ल्यू एस की रही थी वन फोर्टी थ्री, एससी की cut off रही थी 122, इसी तरह का एसटी की cut off रही थी 116, ओबीसी की जो cut off रही थी 145, एमबीसी की cut off रही थी एक सौ उनतालीस, इसी तरीके से सहरिया की cut off रही थी 82। तो आप देख सकते हैं कि जो जनरल और ओबीसी की cut off में कितना डिफरेंस है, 145 ओबीसी की cut off और जनरल cut off एक सौ तिरपन, लगभग आठ मार्क्स का डिफरेंस रहा था। और फाइनल cut off में आप देखें स्किल टेस्ट के बाद 248 cut off रही, 100 मार्क्स का आपका जो है वो स्किल टेस्ट होता है, चाहे आप इंग्लिश में ले लो या हिंदी में, दोनों में से एक का देंगे तो दोनों सौ सौ मार्क्स के होते हैं। एक आप सब्जेक्ट चुनोगे, इंग्लिश अपनी लैंग्वेज चुनोगे या हिंदी चुनोगे तो उसके 100 मार्क्स आपके जुड़ेंगे। तो यहाँ से आप देख सकते हो जनरल cut off जो 153 थी वो 248 तक गई, यानी कि कैंडिडेट्स ने 153 वाला कैंडिडेट है उसने लगभग 95 मार्क्स प्राप्त किए होंगे तब जाके उसका सिलेक्शन हुआ होगा। यानी जो अंतिम cut off था उसने 100 में से 98 मार्क्स लाए होंगे या उसे लाने पड़ेंगे अगर वो स्किल टेस्ट में पास होकर फाइनल मेरिट में आना चाहता है तो। यानी कि काफ़ी टफ रहने वाला है। पिछली बार पदों की संख्या अच्छी खासी थी, इस बार पदों की संख्या प्रीवियस से तुलना में आधी से भी कम है। तो इन सभी फैक्टर्स का हमें ध्यान रखना होगा। लेकिन इस बार जो फैक्टर पक्ष में है कि उपस्थिति कम रही है, दूसरा पंद्रह गुना कैंडिडेट्स इस बार लिए जाएंगे, पिछली बार बारह गुना ही लिए गए थे। तो अगर पंद्रह गुना कैंडिडेट्स लिए जाते हैं, सैंतालीस हज़ार के आसपास कैंडिडेट्स उपस्थित हुए हैं और पदों की संख्या है साढ़े चार सौ, तो साढ़े चार सौ पदों का पंद्रह गुना अगर आप लेते हो तो ये लगभग आपका सात हज़ार के आसपास कुछ आंकड़ा आता है। सात हज़ार के आसपास कैंडिडेट, सैंतालीस हज़ार में से लगभग सात हज़ार कैंडिडेट्स जो हैं उनको क्वालिफाई किया जाएगा। तो सेकंड जो आपका रहने वाला है फेज, उसमें लगभग सात हज़ार कैंडिडेट्स स्किल टेस्ट देंगे और स्किल टेस्ट में जो उनके मार्क्स होंगे उसके आधार पर फाइनल सिलेक्शन, दोनों के मार्क्स जोड़ के फेज वन और फेज सेकंड के जोड़ करके आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनेगी। तो इस बार जो cut off रह सकती है रिटन एग्जाम की जनरल की, वो क्या रह सकती है दोस्तों? जिस तरीके का पेपर आया है उसको देखते हुए लग रहा है कि इस बार जो जनरल cut off है वो लगभग आपकी, क्योंकि उपस्थिति कम रही है, इसको देखते हुए ऐसा लगता है कि cut off जो है 150 से लेके 160 के बीच में रहेगी जनरल की, क्योंकि पदों की संख्या कम है, कैंडिडेट्स भले ही कम आए, सैंतालीस हज़ार में से सात हज़ार की छंटनी करनी है तो लगभग आप मान के चल सकते हैं कि हर सात में से एक कैंडिडेट पास होगा। तो ये cut off जो है मैक्सिमम से मैक्सिमम हमने बताई है कि 150 से 160 के आसपास जनरल cut off रहेगी। थोड़ी बहुत इससे कम रह जाए तो आप इसमें आश्चर्य मत कीजिए, क्योंकि कैंडिडेट्स की संख्या बहुत कम है, पेपर का लेवल मॉडरेट रहा है, नेगेटिव मार्किंग इस बार नहीं है, ये सबसे बड़ा फैक्टर है, इसलिए ये cut off आपको थोड़ा लग रहा होगा कि कम ही बताइए पिछली बार की तुलना में जो है वो cut off इसलिए ये ज़्यादा लग रही है क्योंकि पदों की संख्या कम है और दूसरा नेगेटिव मार्किंग नहीं है। तो लगभग 150 से 160 जनरल cut off रहने वाली है। अगर हम बात करते हैं ओबीसी की, तो ओबीसी कैटेगरी की cut off जो है वो लगभग आपकी रहने वाली है 145 से 155 के बीच में।
ये ओबीसी की cut off रहने वाली है। यानी जो भी प्रीवियस cut off रही थी उससे आप मान के चल सकते हो कि लगभग पाँच से दस मार्क्स ज़्यादा ही cut off उस रेंज के बीच में रहने वाली है। इस चीज़ को आप ध्यान में रखें। प्रीवियस ईयर की या प्रीवियस भर्ती की जो cut off है उससे आप लगभग पाँच से दस मार्क्स का डिफरेंस ले सकते हैं। यानी कि जनरल की cut off 153 गई थी और फीमेल की cut off जो गई थी जनरल वो गई थी 143। तो 153 से आप 160 तक इसको ले जा सकते हैं। फीमेल की 143 से 150 तक ले जा सकते हैं। इसी तरीके से ईडब्ल्यूएस में आप देखें तो 143 रही थी तो ये 150 तक जा सकती है। इसी तरीके से एससी की बात करें तो ये 130 तक जा सकती है। एसटी की बात करें तो ये लगभग 125 तक जा सकती है। और ओबीसी की बात करें तो लगभग 155 तक जा सकती है। एमबीसी की बात करें तो लगभग 150 से कुछ 139 रही थी तो 150 के आसपास रह सकती है। इसी तरीके से शहरिया की लगभग 90 के आसपास रह सकती है। अब दोस्तों बात करते हैं कि final cut off. Final cut off में दोस्तों 15 गुना कैंडिडेट्स को बुलाया जाएगा और आपका स्किल टेस्ट होगा। उसमें 20% तक की आप जो है मिस्टेक कर सकते हो, वो अलाउ किया जाएगा। इसके अलावा जो एडिशनल जो आरक्षित वर्ग हैं उनको पाँच प्रतिशत तक रियायत और दी गई है। अगर किसी कैटेगरी के कैंडिडेट्स नहीं मिल पाते हैं उचित संख्या में तो पाँच प्रतिशत की और शिथिलता देने का नियम है, क्योंकि इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे पास होंगे जिनको स्टेनो आती नहीं है। तो इस वजह से ज़रूर इसमें जो है फाइनल जो cut off है उसमें आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। इतनी ज़्यादा स्टेनो कैंडिडेट्स के पास नहीं होगी। ज़्यादातर वो कैंडिडेट्स पास हो जाते हैं जो लिखित में लिखित पेपर में अच्छा करते हैं, लेकिन स्टेनो उनकी अच्छी नहीं होती है। तो हो सकता है शिथिलता देनी पड़े कई वर्गों में, तो इस चीज़ का बिल्कुल प्रभाव पड़ेगा। फाइनल cut off जो है वो कितनी जा सकती है दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि आपका स्किल टेस्ट हंड्रेड मार्क्स का है और लिखित जो परीक्षा है वो टू हंड्रेड मार्क्स की थी। तो वन फिफ्टी से वन सिक्सटी हमने जनरल की cut off लगभग मानी है। और पिछली बार भी आप देख सकते हो लगभग 95 मार्क्स अगर cut off वाला कैंडिडेट लेके आया होगा फेज वन में, जो 153 लेके आया उसको लगभग 95 मार्क्स लाने पड़े फाइनल मेरिट में आने के लिए। यानी कितना आप देख सकते हो कंपटीशन उस समय भी टफ था। तो इस बार भी लगभग 250 प्लस जो मार्क्स आएंगे कैंडिडेट के जनरल कैटेगरी में वो फाइनल मेरिट में आएगा। इसी तरीके से ईडब्ल्यूएस की बात करें तो लगभग 250 से थोड़ा कम 245 टू 250 के आसपास। एससी की जो फाइनल cut off रह सकती है वो लगभग 215 से 220 के बीच में। एसटी की cut off जो है प्रीवियस रही थी 215, इस बार लगभग 220 के आसपास रहेगी। ओबीसी की cut off लगभग 245 के आसपास रहेगी। एमबीसी की जो cut off है वो लगभग 235 के आसपास रहेगी। तो इस प्रकार से cut off रहने वाली है फाइनल। तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए जो भी कैंडिडेट जिनके मार्क्स 150 के आसपास आ रहे हैं जनरल कैटेगरी में, वो अभी से स्टेनो की तैयारी शुरू कर दें ताकि आपको आगे कोई दिक्कत नहीं आए। इसी तरीके से अदर कैटेगरी के जो कैंडिडेट हैं जिनको हमने cut off बताई है रिस्पेक्टिव कैटेगरी के अनुसार, अगर उस cut off के आसपास वो हैं तो ज़रूर स्टेनो की तैयारी जल्द से जल्द शुरू कर दें। दोस्तों आपकी क्या राय है, आपको वीडियो कैसा लगा, cut off के बारे में आपकी क्या राय है नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं और आगे आने वाले अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद।